हिंडनबर्ग अडानी मामले में सुप्रीम कोर्ट का बड़ा सुप्रीम फैसला आया है। सुप्रीम कोर्ट ने सेबी की जांच को सही करार दिया है और तीन बेंच की कोर्ट ने सेबी को सक्षम एजेंसी करार दिया है। कोर्ट ने 24 में से दो बचे मामले की जांच के लिए सेबी को तीन महीने की मोहलत भी दी है। याचिकाकर्ता को सुप्रीम कोर्ट से यह बहुत बड़ा झटका लगा है और कोर्ट ने एसआईटी जांच की मांग खारिज करते हुए सेबी की जांच में दखल से इंकार कर दिया है। आ, इसका मतलब ये होता है कि gautam adani के लिए फौरी राहत है और gautam adani ने इसे सच की जीत करार दिया है। कहते हैं सत्यमेव जयते। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो ये फैसला सुनाया है, सुप्रीम फैसला, उसके बारे में आपको जानकारी दे दे। हिंडनबर्ग को लेकर सेबी की जांच रिपोर्ट में दखल से इनकार, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जांच सेबी ही करेगी, एसआईटी को केस ट्रांसफर नहीं होगा, अदालतें नियामक प्रशासन के खिलाफ प्रवेश नहीं कर सकते, यह सुप्रीम कोर्ट की दलील है, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहना है। सेबी की जांच पर संदेह का कोई आधार नहीं और सेबी एक भरोसेमंद एजेंसी है, सुप्रीम कोर्ट ने यह टिप्पणी की है। सेबी को दो महीने में बचे हुए दो मामले की जांच का आदेश भी जारी किया गया है। और संजय शर्मा हमारे सहयोगी लगातार इस घटनाक्रम पर नजर बनाए हुए हैं, उनका रुख करेंगे। संजय, इसका मतलब क्या है? याचिकाकर्ता को एक बड़ा तगड़ा झटका और अडानी को राहत।
हाँ, इसमें कई याचिकाकर्ता थे। याचिकाकर्ताओं में से कुछ को तो तगड़ा झटका लगा है। जिन याचिकाकर्ता की पैरवी प्रशांत भूषण कर रहे थे, उन्होंने एसआईटी की मांग की थी और एसआईटी से जांच कराने की मांग की थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने सिरे से खारिज कर दिया है। कोर्ट का यह कहना है कि सेबी एक सक्षम प्राधिकरण है और इसकी जांच को लेकर किसी तरह के कोई सवाल करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जांच की रिपोर्ट कोर्ट ने दी है, जिसमें 24 में से 22 मामलों की जांच रिपोर्ट दी जा चुकी है। दो मामलों की रिपोर्ट बाकी है, जिसमें विदेशों से, चूंकि विदेशों से संपर्क करना, विदेशी कंपनियों से लेन देन है, वहां से बात करनी है, वहां टीम को भेजना होगा, वहां से दस्तावेज मंगाने पड़ेंगे, दस्तावेज का सत्यापन करना पड़ेगा, इसमें समय लगता है। कोर्ट ने इनको पहले भी मोहलत दी है और अभी फिर फैसले के साथ तीन महीने की मोहलत दी है कि इन दोनों मामलों को भी, आ, उस पर भी जल्दी रिपोर्ट दी जाए। लेकिन इसका जो बड़ा टेक अवे है, वो टेक अवे ये है कि इसमें जस्टिस ए एम सप्रे की अगुवाई में एक कमेटी बना दी गई थी, जिस कमेटी पर सवाल उठाए थे लोगों ने। उन्होंने कहा कि कमेटी के एक वकील जो जिनको न्यायिक विशेषज्ञ माना गया है, कानूनी विशेषज्ञ, वो इनकी पैरवी कर चुके हैं अडानीज की, और जिसमें से एक तो अभी बॉम्बे हाई कोर्ट में जज भी बन गए हैं।
जी संजय,
तो इनका ये कहना था कि चूंकि ये सारे लोग, इन लोगों की निष्ठा शक के घेरे में आती है, लेकिन कोर्ट ने इन तमाम सवालों को, तमाम आशंकाओं को खारिज करते हुए दोनों कमेटी के अपने अपने इस पर किसी तरह का कोई, जो एम सप्रे कमेटी थी उस कमेटी को भी मान्यता दी है और दूसरी सेबी की जांच रिपोर्ट को भी मान्यता दी है।
ठीक है संजय जी, चलिए नजर बनाकर रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी खबर पर तफसील से दर्शकों को जानकारी पहुंचाने के लिए। इसी बीच अडानी की तरफ से बयान आया पहला, कहते हैं सत्यमेव जयते, जो हमारे साथ खड़े उनका आभारी हूं, भारत की विकास गाथा में हमारा विनम्र योगदान जारी रहेगा। ये अडानी का स्टेटमेंट है और लिखते हैं आखिर में जय।